दशहरे से लेकर और दीपावली तक 21 दिन का समय होता है। तो 21 दिन का बहुत ही खास महत्व होता है। 21 दिन आप निरंतरता से ब्रह्म मुहूर्त में जागेंगे और जाग करके आप इस मंत्र का जप करेंगे तो आपकी जीवन बदल जाएगा। सबसे पहले तीन से पाँच बजे के बीच में जाग जाएँ, यानी कि डेली अगर आप साढ़े तीन उठते हैं तो साढ़े तीन ही उठें, चार उठते हैं तो चार ही उठें, निश्चित समय होना चाहिए। और मेरे हिसाब से मानो तो तीन बजे से पहले ही उठ जाए और तीन बजे उठ के जो हम बताएँगे वो आप काम करना शुरू कर दें दिवाली तक, तो आपकी हर मनोकामना पूरी हो जाएगी। भक्तों, ब्रह्म मुहूर्त 24 घंटे का सबसे सर्वोत्तम समय होता है। इस समय पर जो भी भगवान की दिव्य शक्तियाँ होती हैं, जो भी ऋषि महात्माओं की सकारात्मकता होती है, उनके भजन ध्यान का जो प्रभाव होता है, वो सब उस समय पर वायुमंडल में विद्यमान होता है और भगवान की सारी शक्तियाँ उस समय पर विचरण करती हैं। तो कोई भी बात अगर आप भगवान तक पहुंचाना चाहते हो तो वो सर्वोत्तम समय होता है। और इसका एक सबसे बड़ा कारण ये भी होता है कि सुबह सुबह आपका जो मस्तिष्क होता है ना, वो हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। दिन में वही मस्तिष्क आपका बीस तीस परसेंट काम करेगा, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में हंड्रेड परसेंट करता है। तो हंड्रेड परसेंट जब आपका मस्तिष्क वर्क करता है तो वो तुरंत ही परमात्मा में जुड़ जाता है। इसीलिए इस समय में अगर कोई विद्यार्थी पढ़ाई करता है तो उसको भी सफलता प्राप्त होती है और वो दो घंटे का काम पंद्रह मिनट में याद कर लेता है ब्रह्म मुहूर्त में। तो इसीलिए आप भी भजन ध्यान नाम जप करेंगे, उसका अनंत गुणा फल तो प्राप्त होगा ही होगा, ईश्वर तक आपकी बात भी शीघ्र पहुंचती है। तो उठ करके सबसे पहले आपको बैठ जाना है। नहाने धोने की भी जरूरत नहीं है, बगैर नहाए धोए कर सकते, क्योंकि मन के द्वारा ये उपाय करना है और मन से आप बिना नहाए धोए भी भगवान का नाम जप कर सकते हो। तो या तो आप बिल्कुल सीधा बैठ जाए, बैठ नहीं सकता तो कोई लेट सकता है बिना तकिया के। सबसे पहले आपको एक संकल्प लेना है, संकल्प लेना है जो भी आपके इष्ट हैं उनको प्रणाम करके तो संकल्प लें कि हे प्रभु, मैं आज से ये प्रण लेता हूँ कि मैं प्रतिदिन आपका दिवाली तक नाम जप करूँगा और मेरे अंदर के काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये पांच जो सबसे बड़े शत्रु हैं, इनको आप भस्म कर दीजिए, इनको आप ख़त्म कर दीजिए। तो भक्तों, अगर आपके काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार ये पांचों शत्रु खत्म हो गए तो आप दिव्य बन जाओगे, परमात्मा की प्राप्ति आपको हो जाएगी, सभी मनोकामनाएं आपकी पूरी हो जाएगी। क्योंकि यही सबसे बड़े हमारे अंदर जो छिपे हुए हैं, जो बैठे हुए हैं, ये शत्रु हैं। यही हमें आगे नहीं बढ़ने देते हैं, यही हमें ईश्वर तक नहीं पहुंचने देते हैं, यही हमारी मनोकामना पूरी नहीं होने देते। इन्हीं की वजह से आज हमारी दुर्गति हो रही है। अगर ये हमारे सारे पांचों के पांचों शत्रु भस्म हो जाएं, समाप्त हो जाएं, तो निश्चित ही आप जो चाहेंगे वो पा लेंगे। तो प्रतिदिन पहले ये संकल्प लें और उसके बाद आपको एक घंटा बैठकर नाम जप करना है। जो भी आपके इष्ट हैं उसी का, राम को मानते हैं तो राम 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 बस, कृष्ण को मानते हैं तो कृष्ण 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 मन के द्वारा कहते रहे। और कोई अगर प्राण जप कर सकता है तो प्राणों के द्वारा ऊपर आती जाती सांस, ऊपर आती सांस के साथ राम और नीचे जाती के साथ भी राम, या फिर ऊपर आती के साथ रा और नीचे छोड़ते हुए के मैं। मर्जी आपकी है, प्राण जप जो करेगा उसका और अधिक लाभ मिलेगा, लेकिन मानसिक तो सभी को करना है कि मन के द्वारा आंखें बंद करके बैठ जाएं और मन ही मन राम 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 या कृष्ण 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 करते रहे, क्योंकि ये वो शक्तिशाली नाम है जो नाम, जिस नाम से बढ़कर इस दुनिया में कुछ भी नहीं है। अगर आपने 21 दिन प्रभु का नाम जप लिया ये संकल्प लेकर, तो आपके ये पांचों शत्रु समाप्त हो जाएंगे। और जिसने इन पांचों शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर ली उसका पूरे ब्रह्मांड में नाम होता है, वो जहाँ जाता है उसको विजय प्राप्त होती है। बाकी भक्तों मर्जी आपकी है, हम तो बता सकते हैं, समा-, समझा सकते हैं, करना आपका काम है।
हाँ भक्तों, एक और सबसे ज़रूरी बात, क्योंकि आप ये कहेंगे कि आज तो दशहरा का ब्रह्म मुहूर्त जा चुका है, तो आप आज एक दिन दिन में कर सकते हैं या फिर रात को सोते समय कर सकते हैं। कोशिश करें प्रतिदिन फिर ब्रह्म मुहूर्त में करें, और किसी कारणवश ब्रह्म मुहूर्त में नहीं कर सकते तो दिन में किसी भी समय एकांत में बैठकर करें या फिर रात को सोने से पहले एक घंटा ज़रूर करें।
लेकिन 21 दिन लगातार कर लिया तो आपका जीवन ज़रूर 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 बदलेगा और हर मनोकामना पूरी होगी। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्त।